हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका नॉलेज एंटरटेनर्स में। मैं हूं आपका दोस्त कपिल। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आप एक प्रोफेशनल वे में Banking Job के लिए अपना resume बना सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, resume बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपको कहीं पर भी जॉब दिलवाने के लिए। तो दोस्तों Banking Job के लिए जो आप resume बनाएंगे उसमें आपको एज ए बैंकर सोचना पड़ेगा कि बैंक में जो भी आपकी क्वालिटीज़ उनको चाहिए वो आपको दिखानी पड़ेंगी। तो दोस्तों वो सारी चीज़ें पूरी डिटेल में आपको इस वीडियो में मिलने वाली हैं। तो दोस्तों आप इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने वाले हैं और आप अपना अच्छा सा resume इसके बाद बना लेंगे, तो ये मैं आपको इस बात की गारंटी देता हूं। और आपको उसके बाद दोस्तों अगर आपका resume अच्छा बन गया तो आपकी बैंक में जॉब भी लग जाएगी। तो दोस्तों फिर आप नीचे कमेंट करके जरूर बताएंगे कि हमारी ऐसा resume बनाने से बैंक में लग चुकी है जॉब। तो आइए अब ज्यादा टाइम ना लेते हुए चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर और देखते हैं कि हम किस तरीके से एक प्रोफेशनल वे में अपना Banking Job के लिए resume बना सकते हैं। तो आइए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। अभी हम यहाँ पर मेरी कंप्यूटर स्क्रीन पर पहुंच चुके हैं। तो दोस्तों देखिए, ये वेबसाइट आपको सबसे पहले ओपन कर लेनी है। अगर आप यहाँ पर खुद इन सभी चीज़ों को रीड करना चाहते हैं तो दोस्तों इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, बाद में आप इसे ओपन करके देख सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पर हम आज सीखने वाले हैं Banking Job के लिए resume, जो मैंने आपको इंट्रो में बता दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक लाइन लिखी है, first impression is the last impression. तो दोस्तों इसी तरीके से जब आप कहीं पर भी इंटरव्यू देने के लिए जाते हैं तो दोस्तों resume आपका फर्स्ट इंप्रेशन है। तो दोस्तों जो आप resume जिस तरीके से आपने बनाया होगा, क्योंकि उसमें आप अपने बोलने से पहले जो रिक्रूटर होता है वो वहां पर आपको जॉब देता है, वो दोस्तों पहले ही आपके resume को देखता है और वहां से ही डिसाइड कर लेता है कि इसमें क्या-क्या चीजें होंगी। तो दोस्तों उसके बाद ही इंटरव्यू का प्रोसेस होता है resume के शॉर्टलिस्ट होने के बाद, ठीक है। तो ये आपका फर्स्ट इंप्रेशन होने वाला है, तो इस पर आपको ज्यादा वर्क करना है, तो वीडियो को इसलिए ध्यान से देखिएगा। तो आइए भी स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों देखिए, जब आपका जॉब विनिंग resume बन जाता है तो दोस्तों वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपको जॉब दिलवाने में कहीं पर भी, क्योंकि दोस्तों और भी बहुत सारे कैंडिडेट्स होते हैं। तो दोस्तों अब कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो आपको ध्यान में रखने हैं अपने resume को बनाते टाइम, तो आइए देखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले जो आपका फॉर्मेट है वो अच्छा होना चाहिए। कैसा होगा वो मैं आपको आगे बता दूंगा, ठीक है। और उसके बाद जो आपका समरी और ऑब्जेक्टिव आप लिखने वाले हो वो स्पेसिफाइड होना चाहिए Banking Job के लिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों थर्ड पॉइंट देखिए, परफेक्ट बैंकर जॉब डिस्क्रिप्शन, ठीक है। तो दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया कि आपको ऐसे बैंकर सोचना पड़ेगा, तो ये भी आपको आगे पता चल जाएगा, ठीक है। देन एजुकेशन सेक्शन शाइन। तो दोस्तों जो आपका एजुकेशन सेक्शन है उसे किस तरीके से आपको शाइन करना है, कौन सी चीजें उसमें एडिट करनी है, वो मैं आपको भी वो भी पता चल जाएंगी, ठीक है। और उसके बाद हाईलाइट योर बैंकिंग स्किल्स और if you are fresher then highlight your qualities related to the banking career. तो ये आपको समझ आ गया होगा कि अगर आप पहले से बैंकर हो तो आपको बैंकिंग स्किल्स डालनी है, अगर आप fresher हो तो आपको ऐसी क्वालिटीज वहां पर शो करनी है जो कि बैंकिंग कैरियर के साथ रिलेटेड हो, ठीक है। और उसके बाद add extra section for activities if you have done like marketing, sales, cash experience etcetera. तो अगर आपने कहीं पर भी ये एक्टिविटीज की हैं तो आप इनको भी अपने resume में इंक्लूड कर सकते हैं, ठीक है। देन सर्टिफिकेशन एक्सपीरियंस हो या फिर fresher हो तो सर्टिफिकेट जो भी आपके पास है वो आपको यहाँ पर डालने हैं, ठीक है। तो ये तो मैंने ओवरव्यू आपको बता दिया कि कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं यहाँ पर। तो आइए अभी स्टार्ट करते हैं resume को बनाना। तो आइए अभी देखते हैं। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पर मैंने एक फॉर्मेट पूरा रखा हुआ है और यहाँ पर दोस्तों मैंने एक टेम्पलेट भी रखी हुई है।
जो कि अगर आपको चाहिए तो यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा इंस्टाग्राम का, वहाँ पर भी जाके मैं फॉलो कर लीजिए, तो वहाँ से आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, तो मैं आपको ये सारा फॉर्मेट भी दे दूंगा। अदरवाइज आपको यहाँ से पता चल जाएगा, आप खुद भी अपना कोई भी फॉर्मेट बना सकते हैं, वो मायने नहीं रखता, लेकिन दोस्तों थोड़ा सा वो नीट एंड क्लीन होना चाहिए, अच्छा लगना चाहिए देखने को, बस ये चीज़ चाहिए और उसमें कंटेंट अच्छा होना चाहिए, ठीक है। तो आइए सबसे पहले दोस्तों आपको अपना नेम कैसे लिखना है, जैसे देखिए अपना नेम लिख दिया, एड्रेस, देन कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी। तो ये तीनों चीज़ें तो होनी चाहिए, क्योंकि एड्रेस भी आपका रिक्रूटर आपका देखेगा कि आप कहाँ के रहने वाले हो, कॉन्टैक्ट नंबर से वो आपको कॉन्टैक्ट करेगा, और मेल पर आजकल सारी कन्वर्सेशन होती है मेल पर, तो आपको मेल आईडी भी यहाँ पर डालनी है। देखिए इस तरीके से आप यहाँ पर अपना नेम डाल सकते हैं, ठीक है। ये फॉर्मेट मैं आपको अवेलेबल करवा दूंगा अगर आप मुझे मैसेज कर देंगे, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए फिर आएगी हमारी समरी, ठीक है। तो समरी देखिए यहाँ पर क्या लिखी हुई है, और आप फ्रेशर हो तो दोस्तों आप इस समरी का यूज़ कर सकते हैं जो मैंने यहाँ पर लिखी हुई है। इसको सिंपली आप कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसमें यही लिखा हुआ है कि आप पैशनेट हो, आप नई नई चीज़ों को देखने के लिए, फाइनेंशियल कॉन्सेप्ट्स को सीखने के लिए, और आप यहाँ पर हैंडल कर सकते हो वर्क प्रेशर। तो ये सारी चीज़ें जो कि एक Banking job के लिए स्पेसिफिक है वो मैंने इसमें फ्रेशर्स की डाल दी हैं, तो आप डायरेक्टली इसे कॉपी एंड पेस्ट भी कर सकते हैं। तो आइए मैं आपको साथ में हम कर ही लेते हैं। देखिए यहाँ पर हम फ्रेशर्स के लिए यहाँ पर हमने कंट्रोल सी किया, यहाँ पर हम इसे कर देते हैं पेस्ट। तो आपको बिल्कुल इसी तरीके से करना है, ठीक है। जो फॉन्ट होगा वो आप बाद में चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर इस तरीके से आपने समरी डाल दी, और उसके बाद इसी तरीके से अगर आप एक एक्सपीरियंस्ड पर्सन हो, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए आप ऐसे लिख सकते हैं experience banking professional with five years of experience, मतलब कि आपको जितने भी ईयर्स का एक्सपीरियंस है और आपकी कौन सी बैंक है, ठीक है, आपने क्या क्या वहां पर used analytical interpersonal skill maintain 99% customer satisfaction, मतलब कि जो भी आपने वहां पर अचीवमेंट की है वो आप इस तरीके से डाल सकते हैं। तो एक्सपीरियंस भी यहाँ से कॉपी पेस्ट करके नेम चेंज कर सकते हैं और अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर समरी को बना सकते हैं। तो देखिए एक पूरी तरीके से banking resume के लिए समरी होगी, तो आप इसे यूज कर सकते हैं, ठीक है। देन दोस्तों यहाँ पर अब बात आती है एक्सपीरियंस की। तो जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये मैंने पहले एक वीडियो बनाई है कि अगर आपको अकाउंटेंट के लिए resume बनाना है तो उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, उसके लिए resume मैंने यूज किया था, तो वहां से आपको मैं यहाँ पर भी क्लियर कर रहा हूँ। देखिए अगर तो अब आप हो एक्सपीरियंस्ड, ठीक है, मतलब कि आपने पहले जॉब की है, तो आप यहाँ पर डायरेक्ट एक्सपीरियंस डालिए। अगर एक्सपीरियंस नहीं हो देन आपको इसे नहीं डालना क्योंकि एक्सपीरियंस तो है ही नहीं, आपको वहां पर क्वालिफिकेशन डालना है फिर थर्ड नंबर पर, ठीक है। समझ आ गया होगा आपको। अगर आप एक्सपीरियंसड हो तो बिल्कुल इस तरीके से name then summary then experience. अगर आपके पास ये वाला पोर्शन नहीं है, आप फ्रेशर हो, देन आपको डायरेक्टली ऊपर डाल देना है एजुकेशन और क्वालिफिकेशन को, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अब एक्सपीरियंस कैसे लिखना है अगर आप एक्सपीरियंस पर्सन हो। देखिए सबसे ऊपर आपको लिखना है लास्ट कंपनी या फिर करंटली वर्किंग कंपनी बैंक जिसमें आप यहाँ पर जॉब कर रहे हैं, ठीक है। मान लीजिए आप एक्स वाई जेड बैंक में यहाँ पर जॉब कर रहे हैं तो आपको लिखना है currently working at X Y Z bank इतनी डेट से लेके इस डेट तक, ठीक है। आपको ये उसमें डिटेल देनी है resume में। और उसके बाद दोस्तों आपको उससे पहले आपने किसी और बैंक में जॉब किया था या फिर किसी और कंपनी में जॉब किया था, आपको उसके बाद वहां पर लिखना है कि इतनी डेट से इतनी डेट में आपने वहां पर काम किया। जैसे देखिए यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है, ये अकाउंटेंट का था इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पर 2022 टू प्रेजेंट, मतलब कि अब तक आप यहाँ पर वर्क कर रहे हो, क्या है आपकी डेजिग्नेशन, आप यहाँ पर लिख सकते हैं कैशियर अगर आप बैंक में हैं, ठीक है। देन आपकी कौन सी बैंक है उसका नेम और उसमें आपने क्या क्या किया वो सारी चीजें यहाँ पर आ गई। देन दोस्तों आपकी पुरानी कंपनी कौन से ईयर से कौन से ईयर तक आपने किया था वो, देन उसमें आपकी क्या डेजिग्नेशन थी, उसमें आपकी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज थी, वो सारी चीजें आपको यहाँ मेंशन कर देनी है, ठीक है।
तो ये हो गया दोस्तों यहाँ पर एक्सपीरियंस पर्सन के लिए। और क्वालिफिकेशन, अब जो जो जिसके पास एक्सपीरियंस नहीं है वो क्वालिफिकेशन ही यहाँ पर अपनी मेंशन करेगा, ठीक है। तो वो कैसे, जैसे देखिए आपको सबसे ऊपर क्या लिखना है, जो आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन होगी, मतलब कि अगर आपने कॉलेज कंप्लीट किया है तो लास्ट कंप्लीटेड क्वालिफिकेशन को सबसे ऊपर लिखना है। तो अगर आप करंटली किसी क्वालिफिकेशन को परस्यू कर रहे हो वो भी आप सबसे ऊपर लिख सकते हैं। उसके बाद जो आपने कंप्लीट की है वो नीचे, देन जैसे कि आपकी ग्रेजुएशन, फिर आपकी ट्वेल्थ आ गई, फिर उसके बाद टेंथ आ गई, ठीक है, उससे नीचे जाने की जरूरत नहीं है। ग्रेजुएशन, ट्वेल्थ और टेंथ, ये आप तीनों चीजें मेंशन कर सकते हैं। अगर आप हो fresher और विद फर्स्ट पोजीशन या फिर सेकंड पोजीशन, वो आप यहाँ पर शो कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो। तो देखिए ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर एजुकेशन मैंने कैसे लिखा है, जून 2021 में हमने बैचलर्स ऑफ कॉमर्स मैंने की थी फर्स्ट डिवीजन के साथ, और यहाँ पर उसके बाद ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का मैंने यहाँ पर लिख दिया, ठीक है। दोस्तों इस तरीके से आप यहाँ पर फिर एजुकेशन डाल सकते हैं अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो। तो यहाँ पर दोस्तों एक चीज का और ध्यान रखना है, देखिए एक्सपीरियंस में मैंने लिखा हुआ है write down just last two qualifications. तो दोस्तों अगर आप एक्सपीरियंस पर्सन हो तो दोस्तों आपका एक्सपीरियंस ज्यादा मैटर करेगा, आपको सिर्फ लास्ट टू क्वालिफिकेशन लिखनी है। मतलब अगर आपने एमबीए की है, उससे पहले ग्रेजुएशन किया है, बस उसके बाद आपको ट्वेल्थ और टेंथ लिखने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आप हो fresher तो आपको अपनी सारी क्वालिफिकेशन लिख देनी है टेंथ क्लास तक, ठीक है। तो ये चीज़ का आपको ध्यान रखना है। देन उसके बाद देखिए अब आपका ऑप्शन आएगा सर्टिफिकेशंस का, तो आपको वो भी मेंशन करना है। तो अगर आप हो अब देखिए एक्सपीरियंस पर्सन, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर only include certification that are relevant to job for which you are applying, मतलब जो आपको वही यहाँ पर अपने सर्टिफिकेट ज़्यादा हाईलाइट करने हैं जो आपकी जॉब से यहाँ पर कनेक्ट होंगे। मतलब कि अगर आप बैंकिंग की जॉब करना चाहते हो तो अगर आपका कोई कैश की एक्टिविटी थी वैसा आपको कोई सर्टिफिकेट है, कोई सेल्स मार्केटिंग कोई ऐसी आपने एक्टिविटी की उसका कोई सर्टिफिकेट है, उसको ज़्यादा हाईलाइट कर देना है, ठीक है। देन देखिए सर्टिफिकेट्स, अगर कोई आपने टारगेट अचीवमेंट की, टॉप ऑन सेल्स किया, कहीं पर आपने इंटर्नशिप ली थी, वो सर्टिफिकेट डाल सकते हैं। देन दोस्तों आप यहाँ पर बैंकिंग डिप्लोमा या कोर्स आपने कोई किया था उसका डाल सकते हैं। उसके बाद any certificate achieved during college और इंस्टीट्यूशन स्टडी, तो लास्ट में आपको कोई भी सर्टिफिकेट डाल सकते हैं आप लास्ट पॉइंट में कि जो आपको कॉलेज की ओर से मिले हुए हों। दोस्तों ये तो हो गया एक्सपीरियंस के लिए। और अगर आप देखिए आप fresher हो तो आप यहाँ पर अपनी इंटर्नशिप या फिर कोई प्रोग्राम जिसमें आप इन्वॉल्व रहे हैं वो डाल सकते हैं सर्टिफिकेशन पार्ट में, ठीक है। और उसके बाद अपना कोई बैंकिंग डिप्लोमा या कोर्स या फिर कोई सर्टिफिकेट जो आपको कॉलेज से मिला होगा। इसमें कौन सी चीज़ कट होगी, बस वही चीज़ जो आपकी पहले कोई बैंक में आपको कोई अचीवमेंट मिली है, कोई आपने टारगेट अचीव किया है, कोई आपको सर्टिफिकेशन मिली है, वो आपके पास नहीं है, तो आप सिंपली ये चीज़ें fresher में डाल सकते हैं, ठीक है। नहीं है तो आपको सर्टिफिकेशन की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर नहीं है आपके पास तो दोस्तों ज़रूर आप कोई ना कोई कोर्स कीजिए, कोई कंप्यूटर कोर्स कीजिए, M S, Excel, digital marketing, कोई ऐसे कोर्सेज कर लीजिए। और अगर आप फ्री में चाहते हैं, ठीक है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अभी आपके यहाँ पर थंबनेल भी दिखाई दे रहा होगा। तो दोस्तों आप स्वयं वेबसाइट से फ्री में कोर्स कर सकते हैं और दोस्तों कम ही पैसों में यहाँ पर आप उसका एग्जाम देने के बाद वहां से सर्टिफिकेट भी ले सकते हैं। तो दोस्तों अगर आप इसके बारे में जानना चाहते हैं तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसे भी वीडियो को बाद में वॉच कर लीजिएगा, ठीक है। उससे आपके resume की वैल्यू बढ़ जाएगी कि आपने ऐसे कुछ कोर्सेज को ज्वाइन करके कंप्लीट किया हुआ है। तो वहां पर आपको तीन या छह मंथ के कोर्सेज मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये पेड प्रमोशन नहीं है, ये दोस्तों गवर्नमेंट की वेबसाइट है, मैं आपको सिर्फ एज ए रिकमेंड कर रहा हूं कि आपका resume अच्छा लगे, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर है टेक्निकल स्किल्स एंड एजुकेशन। तो दोस्तों यहाँ पर फिर आप अपनी टेक्निकल स्किल्स जैसे कि अगर आप fresher हो या फिर एक्सपीरियंस हो, दोनों ये चीज़ों को लिख सकते हैं। आपने कोई डिप्लोमा किया है, टैली एंड कंप्यूटर टाइपिंग होगी, एम एक्स, एक्सेल और वर्ड हो गया, जैसे मैंने आपको कोर्सेज बताए हैं तो वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं, ठीक है। Then उसके बाद दोस्तों एंड में जैसे देखिए अब यहाँ से भी आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पर टेक्निकल स्किल्स एंड एजुकेशन डाला, उसके बाद डाला है सॉफ्ट स्किल्स, ठीक है। तो आप इन्हीं सॉफ्ट स्किल्स को यहाँ पर कॉपी भी कर सकते हैं, या फिर आपके पास अगर कोई और आपके अंदर कोई स्किल है सॉफ्ट स्किल तो वो आप डाल सकते हैं। तो सॉफ्ट स्किल में क्या आएगा, जैसे देखिए गुड कम्युनिकेशन स्किल होगी, आप क्रिटिकल सिचुएशन को हैंडल कर लेते हैं, आपका एटीट्यूड पॉजिटिव रहता है वर्किंग कल्चर के रिगार्डिंग, ठीक है। आपका यहाँ पर एटीट्यूड पॉजिटिव रहता है जब भी आप वर्किंग में होते हो, वर्किंग कल्चर में होते हैं, ठीक है। और उसके बाद आप बहुत सारी चीज़ें सीखने की इच्छा रखते हैं, तो ऐसी कुछ चीज़ें आप बिग टीम को लीड कर सकते हैं, ऐसी चीज़ें आप सॉफ्ट स्किल में डाल सकते हैं, ठीक है। और इसे भी कॉपी कर सकते हैं, मैंने तो आपको ये कंटेंट प्रोवाइड कर ही दिया है, ठीक है। और then दोस्तों आपको एंड में डालनी है एक डेक्लरेशन, और आप यहाँ पर fresher हो, एक्सपीरियंस हो, कोई मैटर नहीं करता, आप सिर्फ यहाँ पर डिक्लेयर कर रहे हो कि जो कुछ आपने लिखा है ये बिल्कुल सही है। और रिक्रूटर अगर आपको ऑप्शन देता है यहाँ पर जॉब करने के लिए तो आप उन्हें यहाँ पर अच्छे अपने परफॉर्मेंस दोगे, तो ये आपको एंड में डिक्लेरेशन देनी है, ठीक है। जैसे देखिए यहाँ पर दी गई है। तो दोस्तों ये मैंने आपको टोटली पूरा बता दिया कि किस तरीके से आप एक अच्छा सा और प्रोफेशनल वे में banking resume बना सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों बहुत सारे resume तो आपको ऐसे भी मिलेंगे जिसपे इमेज लगी होती है, तो वैसा भी बना सकते हैं, लेकिन मैं ज़्यादा उसे प्रेफर नहीं करता, क्योंकि दोस्तों आप सामने चले जाते हैं जब भी कहीं पर इंटरव्यू होती है तो पहले वो आपकी क्वालिफिकेशन डिटेल्स और सब कुछ देखी जाती हैं, आपकी जो इमेज है वो बाद में ही देखी जाएगी। मैंने आपको बेसिक बता दिया है, जो आप कहीं पर भी लगा दोगे तो आपका resume प्रोफेशनल हो ही जाएगा, ठीक है। तो then दोस्तों अब यहाँ पर देखिए आपने resume बना लिया है, और आपके लिए एक और नॉलेज की बात बता दूं, अगर दोस्तों आप जानना चाहते हैं कि और कौन सी बैंकिंग स्किल्स आपके अंदर होनी चाहिए banking job को करने के लिए, तो दोस्तों नीचे जैसे आप इस वेबसाइट को ओपन करेंगे तो एंड में देखिए यहाँ पर related वीडियो टू वॉच में है ten banking skill required for banking job. तो जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो दोस्तों आप मेरी वीडियो पर आ जाएंगे जिसमें मैंने बैंकिंग की स्किल्स बताई हुई हैं कि कौन कौन सी बैंकिंग स्किल्स आपके पास होनी चाहिए अगर आप बैंक में जॉब करना चाहते हैं तो। और दोस्तों सेकंड वीडियो यहाँ पर है कि अगर आप ट्वेल्थ पास हो या फिर ग्रेजुएशन आपने की है तो आप कैसे बैंक में जॉब ले सकते हैं, तो दोस्तों वो सेकंड वीडियो है। तो दोस्तों इन दोनों वीडियो को भी आप जरूर वॉच कर लेना, और जितनी वीडियो के बारे में मैंने आपको सारी वीडियो में बताया है दोस्तों सभी आपको यहाँ पर हेल्पफुल मिलने वाली है। और दोस्तों इस चैनल पर आपको ऐसा कंटेंट मिलता रहेगा, बैंक में जॉब कैसे लें और कोई जॉब कैसे मिल सकती है, स्टडी के रिगार्डिंग, ऑनलाइन स्टडी के रिगार्डिंग, कोर्सेज के रिगार्डिंग आपको यहाँ पर इस चैनल पर बहुत सारी वीडियोस मिलती रहेंगी। तो दोस्तों आप होप सो हमारे साथ जुड़ चुके होंगे, आप यूट्यूब फैमिली बन चुके हो नॉलेज एंटरटेनर्स की। तो दोस्तों अभी चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, बेल आइकन को हिट करके रखिएगा, तभी आपको आने वाले टाइम में भी ऐसी वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल पाएंगे। तो दोस्तों होप सो वीडियो आपके लिए वैल्यूएबल रही होगी। तो दोस्तों जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को अलविदा दोस्तों।